Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस वीडियो के अंदर हम लोग अलग अलग टाइप के सेक्रेटरीज देखने वाले हैं। तो मेजरली दो टाइप के सेक्रेटरीज होते हैं, एक होता है पर्सनल Secretary और दूसरा होता है इंस्टीट्यूशनल Secretary. ना पर्सनल Secretary मतलब क्या होता है कि कोई भी इंडिविजुअल जब उनके पर्सनल कामों के लिए कोई भी Secretary अपॉइंट करता है, ओके, उसको पर्सनल Secretary बोला जाता है। अब ये इंडिविजुअल्स बेसिकली कौन होते हैं, तो जो बिजी लोग होते हैं, ओके, जिनके पास बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है, तो अपनी कुछ एक्टिविटीज़ को हैंडल करने के लिए वो लोग Secretary को अपॉइंट करते हैं। जैसे कि कोई बड़े कोई पॉलिटिशियन है या फिर कोई बड़े एक्टर है, बड़े डॉक्टर वगैरह है। सो जो भी ऐसे बिजी लोग होते हैं जिनके पास बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है, ओके, और उनको सारे काम अकेले को मैनेज करने को नहीं होता है, तो वो अपने काम में हेल्प हेल्प करने के लिए एक असिस्टेंट को अपॉइंट करते हैं, उसको पर्सनल Secretary बोला जाता है। ओके, और दूसरा होता है इंस्टीट्यूशनल Secretary. इंस्टीट्यूशनल Secretary मतलब क्या कि किसी भी संस्था के वो Secretary होते हैं, वो संस्था के लिए काम करते हैं। जैसे पर्सनल Secretary एक पर्सन के लिए काम करते हैं, वैसे इंस्टीट्यूशनल Secretary जो होते हैं वो संस्था के लिए काम करते हैं। अभी कौन से कौन सी संस्था होती है, तो non profit association, cooperative society, joint stock company, government department, ऐसे अलग अलग संस्था होते हैं, इनके लिए अलग अलग सेक्रेटरीज को अपॉइंट किया जाता है। तो ये संस्था क्या काम करते हैं, ओके, वहाँ पे किस तरीके से Secretary को अपॉइंट किया जाता है और ये Secretary बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होती है, वो अभी हम लोग आगे हम लोग को ये मेन क्वेश्चन में देखने जा रहे हैं। सबसे पहले पर्सनल Secretary के बारे में देखेंगे हम लोग। पर्सनल Secretary जो होता है वो ओल्डेस्ट टाइप ऑफ Secretary है, मतलब पुराने ज़माने से ये टाइप के Secretary को अपॉइंट किया जा रहा है और बेसिकली इनको पर्सनल असिस्टेंट भी बोला जाता है, ओके, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में पीए बोलते हैं। आप लोगों ने काफ़ी सारे मूवीज़ के अंदर वगैरह सुना होगा कि एक बॉस होता है, उसको कोई लेटर वगैरह लिखना होता है तो वो, वो लेटर डिक्टेट करते जाता है और Secretary जो उसको नोट डाउन करते रहते हैं और फिर बाद में उसको फाइनलाइज करते हैं और बॉस को उसके बहुत सारे कामों के अंदर वो हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से Secretary का दूसरा नाम है पर्सनल असिस्टेंट और ये काफ़ी ओल्डेस्ट टाइप के Secretary होते हैं। नाउ ये Secretary जो होते हैं वो बिजी इंडिविजुअल्स जो होते हैं, now busy individuals मतलब कौन, जैसे बिजनेसमैन वगैरह होते हैं या कोई भी प्रोफेशनल जैसे डॉक्टर हो गए, लॉयर वगैरह हो गए, एक्टर वगैरह हो गए, तो वो लोग या कोई भी पॉलिटिशियंस जो होते हैं वो लोग ये टाइप के Secretary को अपॉइंट करते हैं। और बेसिकली ये टाइप के Secretary को क्यों अपॉइंट किया जाता है, ताकि कोई भी करस्पॉन्डेंस वगैरह जो होता है, करस्पॉन्डेंस मतलब कम्युनिकेशन वगैरह करना, ओके, जो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि अलग अलग लोगों के साथ कम्युनिकेशन करना पड़ता है। जैसे कि अपने बॉस के लिए अगर कोई मिलने के लिए आता है तो उनके साथ कम्युनिकेशन करना, या उनको कोई ईमेल वगैरह भेजना होगा, लेटर वगैरह भेजना होगा, तो ये सारा काम Secretary करते हैं। और day to day routine job जो होता है, जैसे कि बैंक का कोई काम हो सकता है, इंश्योरेंस का कोई काम हो सकता है, या दूसरा इन्वेस्टमेंट का काम हो सकता है, बिल पेमेंट का काम हो सकता है, ये सारा जो डे टू डे अपने बॉस का काम जो होता है वो Secretary करते हैं। ओके, तो इसको पर्सनल Secretary बोला जाता है।
नाउ ये Secretary को अपॉइंट कौन करते हैं? तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया इंट्रोडक्शन में कि ये Secretary को बिजी पर्सन जो होते हैं या बिजी इंडिविजुअल जो होते हैं, जैसे बिजनेसमैन, प्रोफेशनल्स, ओके, या फिर कोई भी पॉलिटिशियन जो होते हैं, इनको अपॉइंट करते हैं। और क्यों अपॉइंट करते हैं? ताकि उनके करस्पॉन्डेंस के जो काम होते हैं या डे टू डे रूटीन के जो काम होते हैं वो सब हैंडल करने के लिए Secretary को अपॉइंट किया जाता है। ओके, नाउ ये Secretary बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन की जरूरत होती है? तो यहाँ पे कोई स्पेसिफिक ऐसा क्वालिफिकेशन नहीं है कि ये डिग्री होनी ही चाहिए, ऐसा कोई स्पेसिफिक यहाँ पे क्वालिफिकेशन नहीं है, पर ये Secretary बनने के लिए आप लोगों के पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी ज़रूरी है। ग्रेजुएशन मतलब आपका बैचलर ऑफ कॉमर्स या bachelor of science, bachelor of arts, ऐसा कोई भी ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए जिसको हम लोग ट्वेल्व प्लस थ्री बोलते हैं। मतलब एच एस सी के बाद में तीन साल ग्रेजुएशन के, उसको ग्रेजुएशन डिग्री बोलते हैं। उसका कम्युनिकेशन स्किल प्रॉपर होना चाहिए, प्रॉपर कमांड ओवर लैंग्वेज होना चाहिए, because Secretary को बहुत सारे लोगों के साथ कम्युनिकेशन करना होना होता है, इसके लिए प्रॉपर कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए पर्सनल Secretary के अंदर। कंप्यूटर और इंटरनेट का नॉलेज होना चाहिए, जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि ये कंप्यूटर का ज़माना है, ओके, बहुत सारे इंटरनेट पे काम वगैरह हैंडल करने रहते हैं, तो Secretary को कंप्यूटर और इंटरनेट कैसे हैंडल करना है वो आना चाहिए। कंप्यूटर और इंटरनेट से क्या होता है, Secretary का काम जो होता है वो और ईजी हो जाता है, तो उसका नॉलेज होना काफ़ी ज़रूरी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये हो सकती है कि ये जो बॉस है जो Secretary को अपॉइंट कर रहा है वो बता सकता है या उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो अपने Secretary को अपॉइंट करता है कि उसके पास ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए करके। बाकी यहाँ पे स्पेसिफिक ऐसा कोई भी क्वालिफिकेशन प्रिस्क्राइब किया हुआ नहीं है। ये हो गया पर्सनल Secretary. ना दूसरा होता है Secretary of non profit association. सबसे पहले नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन क्या होता है, जो ऑर्गेनाइजेशन को यहाँ पे फॉर्म किया जाता है social, educational, cultural and arts और स्पोर्ट्स एक्टिविटी को प्रमोट करने के लिए। ओके, मतलब ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं ये प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं होते हैं, ये लोग समाज को सर्विस प्रोवाइड करने के लिए होते हैं। प्रॉफिट उनका इंटेंशन नहीं होता है, प्रॉफिट उनका एम नहीं होता है, उनका एम सिर्फ ये होता है कि हमको सर्विस प्रोवाइड करनी है। सर्विस किसका बारे में, तो सोशल डेवलपमेंट करना, जैसे पॉल्यूशन के लिए वगैरह काम करना, क्लीनलीनेस के लिए वगैरह काम करना, या सुनो एजुकेशनल पर्पस के लिए जहाँ पे वो स्कूल कॉलेजेस में वगैरह बुक्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, कंप्यूटर वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, या कोई भी स्टडी मटेरियल वगैरह बच्चों को वो लोग, अ, सप्लाई करते हैं, तो वो सारे काम ये लोग करते हैं। Then cultural and arts, cultural and arts मतलब क्या, जैसे कि डांस हो सकता है, ड्रामा हो सकता है, या कोई भी सिंगिंग वगैरह हो सकता है, ये सारी चीज़ों को वो लोग क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं। ओके, यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों को या किसी को सिखाया जा सकता है। स्पोर्ट्स एक्टिविटीज मतलब क्रिकेट वगैरह ये सब चीज़ें होते हैं, ये सुनो, उन सब के लिए, अ, उसका ट्रेनिंग जो होता है वो इंटरेस्टेड बच्चों को वगैरह दिया जाता है। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि एक, जो कुछ एक्टिविटीज़ है वो एक्टिविटीज़ को यहाँ पे प्रमोट किया जाता है, ये सारी एक्टिविटीज़ को, और ये किसके लिए किया जाता है? ताकि हम लोग समाज को कुछ सर्विसेज दे पाए। ओके, और उसके बदले में कोई पैसा वगैरह यहाँ पे नहीं लिया जाता है, उनको सिर्फ क्या करना है, ये सब एक्टिविटीज़ को डेवलप करना होता है, ना कि प्रॉफिट कमाना होता है। तो उसको नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन बोला जाता है। नाउ ये जो Secretary है इसको अपॉइंट कौन करता है? तो नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन का जो मैनेजिंग कमेटी होता है वो इनको अपॉइंट करता है। देखना, कोई भी नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन जब बनता है तो उसका एक मैनेजमेंट कमेटी होता है। मैनेजमेंट कमेटी मतलब वो नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन को हैंडल करता है, उसके रोज के जो कामकाज होते हैं वो देखते हैं। जैसे अकाउंट्स का काम हो सकता है या दूसरा कोई भी बिलिंग का वगैरह काम हो सकता है या और भी कोई काम हो सकते हैं, वो सारे कामकाज देखने के लिए यहाँ पे मैनेजमेंट कमेटी का अपॉइंट किया जाता है। वो मैनेजमेंट कमेटी उसका पूरा कामकाज हैंडल करते हैं और ये मैनेजमेंट कमेटी जो है यही Secretary को अपॉइंट करते हैं। ना यहाँ पे फुल टाइम Secretary भी हो सकती है, पार्ट टाइम Secretary भी हो सकती है। जैसे बहुत बड़ा नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन है तो ऑब्वियसली फुल टाइम Secretary होगा। फुल टाइम मतलब क्या, जो दिन भर वहाँ पे रहेंगे और अपना काम करेंगे। पार्ट टाइम मतलब क्या, वो कभी कभार आते हैं या हाफ डे आते हैं और फिर चले जाते हैं अपना काम करके। तो ऐसे फुल टाइम Secretary भी हो सकते हैं, पार्ट टाइम Secretary भी हो सकते हैं, depending on the size of non profit association. और ये Secretary जो होते हैं वो या तो सैलरी बेसिस पे काम करते हैं या ऑनरेरियम बेसिस पे। Now salary basis पे मतलब क्या, सपोज वो लोग फुल टाइम जॉब करते हैं तो उनको हर महीने में सैलरी मिलेगा। या कभी-कभी वो लोग पार्ट टाइम काम करते हैं। पार्ट टाइम मतलब संडे संडे टू संडे या फिर कभी हफ्ते में कुछ दिन आने का या आधे दिन काम करने का। तो ऐसे जो सेक्रेटरीज होते हैं उनको ऑनरेरियम दिया जाता है। ऑनरेरियम मतलब यहाँ पे फिक्स सैलरी नहीं दी जाती है, उनको कोई बेनिफिट या कोई इंसेंटिव्स वगैरह या कोई गिफ्ट वगैरह ऐसा दिया जाता है because वो लोग काम कर रहे हैं इसके लिए। ओके, तो इस तरीके से फुल टाइम Secretary भी हो सकता है, पार्ट टाइम Secretary भी हो सकता है, जिनको सैलरी बेसिस या ऑनरेरियम बेसिस पे अपॉइंट किया जाता है। अभी कौन से कौन से नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन के एग्जाम्पल्स है, जैसे रोटरी क्लब, इसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा, लायंस क्लब, ओके, इसके बारे में भी आपने सुना होगा कि इन लोगों के हॉस्पिटल्स वगैरह होते हैं जहाँ पे लोगों को आँखों के ऑपरेशंस वगैरह या चश्मा वगैरह जो होता है वो कम खर्चे में या फिर कुछ लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट में वगैरह दिया जाता है। ओके, तो इस तरीके से लोगों के जो हेल्थ के प्रॉब्लम्स है या आँखों के प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व किए जाते हैं यहाँ पे, ये उनका एम होता है। स्पोर्ट्स क्लब्स वगैरह जहाँ पे ट्रेनिंग वगैरह दी जाती है स्पोर्ट्स की, कल्चरल क्लब्स होते हैं, चेंबर ऑफ कॉमर्स होते हैं, तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन के। Okay, now non profit association के Secretary बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन की जरूरत होती है? तो अगेन यहाँ पे कोई प्रिस्क्राइब क्वालिफिकेशन नहीं बताया है कि यही डिग्री होनी चाहिए, there is no prescribe qualification.
सिर्फ यहाँ पे क्या है कि आपका जो नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन है उसके ऑब्जेक्टिव के बारे में Secretary को पता होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन कैसे फंक्शनिंग करता है, कैसे उसका कामकाज चलता है, उसके बारे में नॉलेज होना जरूरी है। ओके, और उसके साथ साथ जो दूसरी मैंने चीजें बताई कि, अ, फाइलिंग वगैरह करने आपको आना चाहिए, पेपर्स वगैरह प्रॉपर, कंप्यूटर हैंडल करने आना चाहिए, करस्पॉन्डेंस मतलब लेटर्स वगैरह लिखने को, ईमेल वगैरह लिखने को आना चाहिए। ये बेसिक जो चीजें हैं वो Secretary में जरूरी होती है। बाकी यहाँ पे कोई भी स्टैंडर्ड ऐसा बताया हुआ क्वालिफिकेशन जरूरत नहीं होती है। नेक्स्ट है कोऑपरेटिव सोसाइटी। कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होता है ये एक वॉलेंट्री एसोसिएशन होता है। वॉलेंट्री मतलब कि यहाँ पे कुछ लोग खुद के मर्जी से अपना एक एसोसिएशन बनाते हैं, अपना एक ग्रुप बनाते हैं जहाँ पे मिनिमम दस लोगों की जरूरत पड़ती है। ओके, और ये दस लोग क्या करते हैं, अपना एक ग्रुप बनाते हैं और ये लोग मेंबर्स को एक दूसरे को सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। ओके, उसका एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ बाद में। अ, सबसे पहले तो यहाँ पे ये जो आप कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाते हो तो कोऑपरेटिव सोसाइटी को रजिस्टर करना जरूरी होता है। अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग एक्ट है। यहाँ पे महाराष्ट्र के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटी को Maharashtra state cooperative society act 1960 के अंदर रजिस्टर करवाना पड़ता है। ओके, नाउ यहाँ पे एग्जांपल्स बताया है कोऑपरेटिव सोसाइटी के, जैसे कोऑपरेटिव बैंक हो सकता है, कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी हो सकता है, कोऑपरेटिव स्टोर हो सकता है। नाउ मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे कि आप लोग जहाँ पे भी रह रहे हो, ओके, वो भी एक क्या है आपका कोऑपरेटिव सोसाइटी है। वहाँ पे क्या किया है, जो आपके एरिया में रहने या आपके चौल में या आपके बिल्डिंग में जो रहने वाले लोग हैं, उन्होंने क्या किया है, पैसा इकट्ठा किया है, जगह खरीदी और वहाँ पे सब लोगों ने अपने लिए घर बांधा है। या कोऑपरेटिव बैंक होता है तो कोऑपरेटिव बैंक में कैसे होता है कि कुछ लोग इकट्ठा होते हैं, पैसा कलेक्ट करते हैं, थोड़ा-थोड़ा कंट्रीब्यूट करते हैं और फिर अगर किसी को लोन की जरूरत होती है तो लोन प्रोवाइड किया जाता है कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो क्या हुआ है, यहाँ पे लोग इकट्ठा हुए हैं और उन्होंने कोई एक एक्टिविटी की जिसकी वजह से क्या हो रहा है, सब मेंबर्स को बेनिफिट हो रहा है। जैसे हाउसिंग सोसाइटी है तो हाउसिंग सोसाइटी में क्या हो रहा है, सब लोगों ने पैसा कलेक्ट करके जमीन खरीदी जिसकी वजह से सबको रहने के लिए घर मिल गया, तो सब मेंबर्स को सर्विस मिल रही है, सब मेंबर का बेनिफिट हो रहा है। कोऑपरेटिव बैंक में क्या किया, सबने थोड़ा-थोड़ा पैसा कंट्रीब्यूट किया और किसी को अगर लोन की जरूरत है तो लोन प्रोवाइड किया। ओके, तो इस तरीके से कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होती है वो अपने मेंबर्स को सर्विस प्रोवाइड करती है। अगेन कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होता है उनका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना होता नहीं है। इसके लिए मैंने आपको पहले बोला it is a voluntary association. आपको अगर इकट्ठा होना है तो आप आपकी इच्छा से हो सकते हो, यहाँ पे कोई भी फोर्स नहीं किया जाता है। ओके, इसको फॉर्म करने के लिए मिनिमम 10 मेंबर्स की ज़रूरत पड़ती है। 10 मेंबर्स मिनिमम हो रहते हैं और मैक्सिमम कितने भी मेंबर हो सकते हैं और वो लोग अपना एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बना सकते हैं। और उसके अलग अलग एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताया। नाउ यहाँ पे जो Secretary होते हैं उसको अपॉइंट कौन करते हैं? तो हर एक कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंदर एक मैनेजमेंट कमेटी होती है। हम्म, जैसे कि आप लोग जहाँ पे रहते हो वहाँ पे भी एक मैनेजमेंट कमेटी होगी दस बारह लोगों की। वो मैनेजिंग कमेटी जो होती है उसमें से ही एक जन को Secretary के तौर पे अपॉइंट किया जाता है। आपने देखा होगा कि आपके सोसाइटी में भी एक Secretary होंगे, वो Secretary को किसने अपॉइंट किया हुआ ये जो दूसरे मैनेजिंग कमेटी के मेंबर्स थे उन्होंने। ओके और वो फिर वो जो Secretary होती है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी का सारा काम वगैरह आपके सोसाइटी के देखते हैं। सो, जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि मैनेजिंग कमेटी कोऑपरेटिव सोसाइटी को हैंडल करते हैं और मैनेजिंग कमेटी में से एक जन को एज अ Secretary अपॉइंट किया जाता है। और ये जो Secretary होती है वो ऑनरेरियम बेसिस पे काम करती है, मतलब यहाँ पे इनको कुछ फिक्स सैलरी वगैरह नहीं मिलती है, कुछ उनको इंसेंटिव्स या कुछ ऐसे बेनिफिट या कुछ गिफ्ट वगैरह ऐसे दिया जाता है, और वो भी कभी दिया तो दिया और नहीं भी दिया तो नहीं दिया, ऐसा भी हो सकता है। इसके लिए इसको ऑनरेरियम बोलते हैं। पर कुछ ऐसे बड़े बड़े कोऑपरेटिव सोसाइटीज होते हैं जहाँ पे फुल टाइम Secretary को अपॉइंट किया जाता है और उनको फिर मंथली सैलरी वगैरह भी दी जा सकती है। सो डिपेंड कि आपका कोऑपरेटिव सोसाइटी कितना बड़ा है। बहुत बड़ा कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो फुल टाइम Secretary अपॉइंट करके उसको सैलरी बेसिस पे अपॉइंट करना पड़ेगा। छोटा सा है तो उसको आपको फुल टाइम अपॉइंट करने की जरूरत नहीं है, आप पार्ट टाइम रख सकते हो और वो ऑनरेरियम बेसिस पे आपके लिए काम कर सकते हैं। ओके, नाउ ये Secretary बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन की जरूरत है? तो अगेन यहाँ पे कोई भी स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन नहीं बताया हुआ है, मतलब आपको कोई डिग्री होनी चाहिए स्पेसिफिक, ऐसा जरूरी नहीं है। नॉर्मल ग्रेजुएशन अगर होगा तो भी चलेगा। पर यहाँ पे जो कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो एक्ट है उसके बारे में उसको नॉलेज होना जरूरी है। मतलब अगर हमारी कोऑपरेटिव बैंक है या हमारी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है तो उसके क्या-क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, कौन से चीज़ें रजिस्टर करनी पड़ती है, कौन से डॉक्यूमेंट्स ऑब्टेन करने पड़ते हैं वगैरह, वो सारा जो थोड़ा कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट है उसके बारे में ये Secretary को नॉलेज होना जरूरी है। ओके, सो ये एक चीज़ है। और दूसरा ग्रेजुएशन होना जरूरी है, वो मैंने आप लोगों को बताया। बाकी ऐसा कोई प्रिस्क्राइब या स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन यहाँ पे बताया हुआ नहीं है। फिर है joint stock company. Now joint stock company जो होता है एक बड़ा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होता है। जैसे मैंने आप लोगों को नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन बताया, कोऑपरेटिव सोसाइटी बताया, इनका एम प्रॉफिट कमाना नहीं है, पर जॉइंट स्टॉक कंपनी जो है उनका एम प्रॉफिट कमाना होता है। वो लोग प्रॉफिट के लिए बिजनेस करते हैं। ओके, और ये बड़े पैमाने में बिजनेस होता है। ये लोग क्या करते हैं, शेयर बेचते हैं पब्लिक को, उनके पास से पैसा कलेक्ट करते हैं और अपनी बिजनेस एक्टिविटी को चलाते हैं। अब ये शेयर क्या होता है, शेयर को बेचना क्या होता है, ये नेक्स्ट ईयर आप लोग डिटेल में एसपी के अंदर पढ़ने वाले हो। अभी सिर्फ इतना याद रखो कि जॉइंट स्टॉक कंपनी जो होती है वो क्या करती है, मार्केट में से पैसा रेज करती है या पब्लिक से पैसा लेती है बाय इशूइंग द शेयर्स.
ओके और जो कंपनी के शेयर खरीदते हैं जॉइंट स्टॉक कंपनी के, उनको शेयर होल्डर बोला जाता है। ओके तो इस तरीके से यहाँ पे पूरा उसको जॉइंट स्टॉक कंपनी बोला जाता है। नाउ यहाँ की जो Secretary होती है वो बहुत ही की ऑफिसर होती है। की ऑफिसर का मतलब क्या होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफिसर होती है। जैसे मैंने आपको पहले लेक्चर में फीचर में बताया था कि Secretary एम्प्लॉय होती है जिसको सैलरी दी जाती है, पर वो Secretary का जो पोस्ट होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इसके लिए मैंने यहाँ पे कीवर्ड यूज किया हुआ है। की का मतलब क्या होता है? इंपॉर्टेंट। और ये Secretary जो होती है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले यहाँ पे करती है। ना ये Secretary को अपॉइंट कौन करता है? तो ये Secretary जो होते हैं उसको जब से कंपनी फॉर्म की गई है या कब जब से कंपनी शुरू की गई है तभी से ये Secretary को अपॉइंट किया जाता है। और ये कंपनी की अपॉइंटमेंट जो होती है वो कंपनी एक्ट 2013 के हिसाब से की जाती है। जैसे मैंने आप लोगों को कोऑपरेटिव सोसाइटी में बताया था कि Maharashtra state cooperative society act 1960 जो कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए होता है, जॉइंट स्टॉक कंपनी के लिए होता है कंपनी एक्ट 2013। ये एक्ट के अंदर सारे रूल्स एंड रेगुलेशन लिखे रहते हैं कि कंपनी का कैसे कामकाज चल सकता है। तो वो एक्ट के अंदर ही लिखा रहता है कि जॉइंट स्टॉक कंपनी की Secretary कैसे होनी चाहिए, ओके, उसके अंदर क्या क्वालिफिकेशन वगैरह होना चाहिए वो सब, या उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है वो सब एक्ट के अंदर लिखे हुए रहते हैं। नाउ यहाँ पे जो Secretary होती है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के हिसाब से काम करती है। ना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होते हैं? जैसे मैंने शुरुआत में आपको यहाँ पे जॉइंट स्टॉक कंपनी के मीनिंग में बताया कि जॉइंट स्टॉक कंपनी क्या करती है, शेयर बेचती है और अपना कैपिटल कलेक्ट करती है और बिजनेस चलाती है। शेयर जिनको बेचा जाता है उनको शेयर होल्डर बोला जाता है और शेयर होल्डर जो होते हैं वो कंपनी के ओनर होते हैं। मतलब जो पैसा दे रहा है बिजनेस को उसको हम लोग क्या बोलेंगे, owners. Okay, but share holder जो होते हैं उनको पास बिजनेस का नॉलेज नहीं होता है या वो लोग रोज बिजनेस में नहीं आ सकते हैं, तो शेयर होल्डर क्या करते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट करते हैं। ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो होते हैं बिजनेस को संभालते हैं, बिजनेस का कामकाज देखते हैं। इसके लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को मैनेजर्स बोला जाता है। ओके, तो शेयर होल्डर जो हो कंपनी के ओनर्स है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो कंपनी के मैनेजर्स है, because वो कंपनी में रोज आते हैं, कंपनी का कामकाज देखते हैं, क्या अपॉइंटमेंट करना है, क्या परचेस करना है, किस तरीके से कंपनी को चलाना है, वो सब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं वो डिसाइड करते हैं। इसके लिए यहाँ पे ये जो Secretary इसकी अपॉइंटमेंट जो होती है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करते हैं और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जैसे बोलते हैं उसके हिसाब से Secretary काम करती है यहाँ पे। ओके, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं वो जो जो चीजें बताते हैं, मतलब सारे काम जो होते हैं वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को अकेले हैंडल करना पॉसिबल नहीं होता है। तो जो भी लेटर लिखना है, पेपर्स वगैरह संभाल के रखने हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह प्रिपेयर करना है, तो वो सब जो होते हैं वो करने का काम Secretary करते हैं, तो उससे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को हेल्प हो जाता है।
नाउ ये Secretary बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होती है? तो ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है यहाँ पे आपको। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है Institute of Company Secretaries of India, जिसको आईसीएसआई बोला जाता है, उसका मेंबरशिप होना ज़रूरी है। ओके, इसके बारे में आपको भी पता होगा, Institute of Company Secretaries of India ICSI के सीएस के एग्जाम होते हैं, कंपनी Secretary के एग्जाम्स होते हैं। वो एग्जाम पास होने के बाद में आप लोगों को आईसीएसआई के मेंबरशिप मिलती है और फिर आप लोग किसी भी कंपनी में एज अ Secretary काम कर सकते हो। ये आजकल बहुत ही इंपॉर्टेंट करियर ऑप्शन जो है वो बच, जो भी स्टूडेंट्स है उनके लिए अवेलेबल होते जा रहा है, जहाँ पे एक आपको अच्छी पोजीशन मिलती है, अच्छी सैलरी वगैरह मिलती है। ओके, तो इसके लिए ये एग्जामिनेशन पास होना बहुत ज़रूरी होता है। फिर है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट। नाउ जैसे गवर्नमेंट के अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, डिफेंस का मतलब सुरक्षा डिपार्टमेंट होता है, एजुकेशन डिपार्टमेंट होता है, फाइनेंस डिपार्टमेंट होता है, ऐसे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं। ओके, और हर एक डिपार्टमेंट जो होता है वो क्या करता है, पर्टिकुलर मिनिस्टर जो होता है वो चलाता है। जैसे आपको पता है कि महाराष्ट्र के एजुकेशन मिनिस्टर वर्षा गायकवाड़ जी जो है, जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के एजुकेशन के मिनिस्टर है, यस ना, तो मिनिस्टर क्या करते हैं, वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को चलाते हैं। तो इसको हम लोग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बोलते हैं कि गवर्नमेंट के भी अलग-अलग डिपार्टमेंट है और हर एक डिपार्टमेंट का चलाने मतलब ये जो मेन होते हैं वो मिनिस्टर्स होते हैं। नाउ ये Secretary की अपॉइंटमेंट कैसे की जाती है? जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के Secretary होते हैं वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के एडमिनिस्ट्रेटिव हेड कहलाए जाते हैं। जैसे डिफेंस डिपार्टमेंट है तो डिफेंस डिपार्टमेंट के जो Secretary होंगे वो उसके एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होंगे, मतलब उसका जो कामकाज जो होता है वो सब Secretary जो होते हैं वो डिपार्टमेंट के वो हैंडल करते हैं। ओके, तो ये यहाँ पे जो Secretary है उसको एडमिनिस्ट्रेटिव हेड बोला जाता है और उनकी जो पोजीशन होती है वो पोजीशन होती है हेड ऑफ डिपार्टमेंट। तो आप लोग गूगल करके देख सकते हो कि प्रेजेंट में हमारे मिनिस्टर, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के Secretary कौन है, या ministry of human resource development उसके Secretary कौन है, या फाइनेंस मिनिस्टर के मिनिस्ट्री के हेड कौन है। सुनो, तो अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं, जैसे मैंने आप लोगों को बोला गवर्नमेंट के, और अलग-अलग डिपार्टमेंट के सेक्रेटरीज होते हैं जो वो डिपार्टमेंट के हेड होते हैं, उसका सारा एडमिनिस्ट्रेशन जो होता है वो पर्टिकुलर Secretary देखते हैं। ओके, तो इस तरीके से गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट जो होते हैं उनका फंक्शनिंग होता है। नाउ इसका Secretary बनने के लिए आप लोगों को क्या क्वालिफिकेशन की जरूरत पड़ती है? तो ऑब्वियसली ग्रेजुएशन डिग्री होना जरूरी है। ग्रेजुएशन डिग्री के साथ साथ आप लोगों को सिविल सर्विस एग्जामिनेशन जो पब्लिक सर्विस कमीशन मतलब यूपीएससी के द्वारा वगैरह जो एग्जाम्स कंडक्ट किए जाते हैं वो एग्जाम पास होना जरूरी होता है। ओके, ये एग्जाम्स के बारे में भी आप लोगों ने देखा होगा, सुना होगा कि यूपीएससी या एमपीएससी के एग्जाम्स वगैरह होते हैं जिसको सिविल सर्विस एग्जामिनेशन बोला जाता है, वो पास होना जरूरी होता है। और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज इसके एग्जामिनेशंस होते हैं या इसके इंटरव्यूज वगैरह होते हैं, वो पास करने पड़ते हैं, तब जाके आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के Secretary बन सकते हो। ओके, सो ये सारे अलग-अलग टाइप के हम लोग ने एक तो पर्सनल Secretary और दूसरा, अ, इंस्टीट्यूशनल Secretary, ऐसे अलग-अलग टाइप के सेक्रेटरीज के बारे में पढ़ा। ये मेरा यूआरएल है जहां से मैंने इमेजेस लिए हुए हैं। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.